Hello friends, welcome to my channel. आज के इस video में IPC chapter-11th के sections के Titles बता रहे हैं, तो video एंड तक देखते रहिए। तो IPC का chapter-11th है false evidence and offences against public justice, मतलब मिथ्या साक्ष्य और लोक न्याय के विरुद्ध अपराधों के विषय में। तो इसमें सेक्शन 191 से लेके 229 तक के sections है और उनके Titles देखिए आगे। Section 191 giving false evidence मतलब मिथ्या साक्ष्य देना। Section 192 fabricating false evidence मतलब मिथ्या साक्ष्य गाड़ना। Section 193 punishment for false evidence मतलब मिथ्या साक्ष्य के लिए दंड। Section 194 giving or fabricating false evidence with intent to procure conviction of capital offence मतलब मृत्यु से दंडनीय अपराध के लिए दोष सिद्ध करने के आशय से मिथ्या साक्ष्य देना या गढ़ना। Section 195 giving or fabricating false evidence with intent to procure conviction of offence punishable with imprisonment for life और इम्प्रिजनमेंट मतलब आजीवन कारावास या कारावास से दंडनीय अपराध के लिए दोष सिद्ध करने के आशय से मिथ्या साक्ष्य देना या गढ़ना। Section 195 A threatening any person to give false evidence मतलब किसी व्यक्ति को मिथ्या साक्ष्य देने के लिए धमकाना या उत्प्रेरित करना। Section 196 using evidence known to be false मतलब उस साक्ष्य को काम में लगाना जिसका मिथ्या होना ज्ञात है।
Section 197 issuing or signing false certificate मतलब मिथ्या प्रमाण पत्र जारी करना या हस्ताक्षरित करना।
Section 198 using as true a certificate known to be false मतलब प्रमाण पत्र को जिसको मिथ्या होना ज्ञात है सच्चे के रूप में काम में लाना। Section 199 false statement made in declaration which by law receivable as evidence मतलब ऐसी घोषणा में जो साक्ष्य के रूप में विधि द्वारा ली जा सके किया गया मिथ्या कथन।
Section 200 using as true such declaration knowing to be false मतलब ऐसी घोषणा का मिथ्या होना जानते हुए सच्ची के रूप में काम में लाना।
Section 201 causing disappearance of evidence of offence और giving false information to screen offender मतलब अपराध के साक्ष्य का विलोपन या अपराधी को प्रतिच्छादित करने के लिए मिथ्या इत्तला देना। Section 202 intentional omission to give information of offence by person bound to inform मतलब इत्तला देने के लिए अबाध्य व्यक्ति द्वारा अपराध की इत्तला देने का आशय लोप। Section 203 giving false information respecting an offence committed मतलब किए गए अपराध के विषय में मिथ्या इत्तला देना। Section 204 destruction of documents और electronic record to prevent its production as evidence मतलब साक्ष्य के रूप में किसी दस्तावेज या इलेक्ट्रॉनिक अभिलेख का पेश किया जाना निवारित करने के लिए उसको नष्ट करना। Section 205 false personation for purpose of act और प्रोसीडिंग इन सूट और प्रोसिक्यूशन मतलब वाद या अभियोजन में किसी कार्य या कार्रवाई के प्रयोजन से मिथ्या प्रतिरूपण।
Section 106 fraudulent removal or concealment of property to prevent its seizure as forfeited or in execution, मतलब संपत्ति को समापहरण किए जाने में या निष्पादन में अभिग्रहित किए जाने से या निवारित करने के लिए उसे कपटपूर्वक हटाना या छुपाना। Section 207 fraudulent claim to property to prevent its seizure as forfeited or in execution, मतलब संपत्ति पर उसके समापहरण किए जाने में या निष्पादन में अभिग्रहित किए जाने से निवारित करने के लिए कपटपूर्वक दावा। Section 208 fraudulently suffering decree for sum not due, मतलब ऐसी राशि के लिए जो शुद्ध न हो कपटपूर्वक डिक्री होने देना सहन करना। Section 209 dishonestly making false claim in court, मतलब बेईमानी से न्यायालय में मिथ्या दावा करना। Section 210 fraudulently obtaining decree for sum not due, मतलब ऐसे राशि के लिए जो शुद्ध नहीं है कपटपूर्वक डिक्री प्राप्त करना। Section 211 false charge of offence made with intent to injury, मतलब क्षति करने के आशय से अपराध का मिथ्या आरोप। Section 212 हार्बोरिंग ऑफेंडर, मतलब अपराध को संश्रय देना। Section 213 taking gift etcetera to screen an offender from punishment, मतलब अपराधी को दंड से प्रतिच्छादित करने के लिए अपहार आदि लेना। Section 214 offering gift or restoration of property in consideration of screening offender, मतलब अपराधी के प्रतिच्छादन के प्रतिफल स्वरूप उपहार की प्रस्तावना या संपत्ति का प्रत्यावर्तन। Section 215 taking gift to help to recover stolen property etcetera, मतलब चोरी की संपत्ति इत्यादि के वापस लेने में सहायता करने के लिए उपहार लेना। Section 216 harbouring offender who has escaped from custody or whose apprehension has been ordered, मतलब ऐसे अपराधी को संश्रय देना जो अभिरक्षा से निकल भागा है या जिसको पकड़ने का आदेश दिया जा चुका है। Section 216 A penalty for harbouring robbers और डकैट्स, मतलब लुटेरे या डाकुओं को संश्रय देने के लिए शास्ति। Section 216 B definition of harbouring in section 212, 216 and 216 A, मतलब धारा 212, धारा 216 और धारा 216 क में संश्रय की परिभाषा। Section 217 public servant disobeying direction of law with intent to save person from punishment or property from forfeiture, मतलब लोक सेवक द्वारा किसी व्यक्ति को दंड या किसी संपत्ति के समापहरण से बचने के आशय से विधि के निर्देश की अवज्ञा। Section 218 public servant framing incorrect record or writing with intent to save person from punishment or property from forfeiture, मतलब किसी व्यक्ति को दंड से या किसी संपत्ति को समापहरण से बचाने के आशय से लोक सेवक द्वारा अशुद्ध अभिलेख या लेख की रचना। Section 219 public servant in judicial proceeding corruptly making report etcetera contrary to law, मतलब न्यायिक कार्रवाई में विधि के प्रतिकूल रिपोर्ट आदि का लोक सेवक द्वारा भ्रष्टतापूर्वक किया जाना। Section 220 commitment for trial or confinement by person having authority who knows that he is acting contrary to law, मतलब प्राधिकार वाले व्यक्ति द्वारा जो यह जानता है कि वह विधि की प्रतिकूल कार्य कर रहा है,
विचारण के लिए या परिरोध करने के लिए सुपुर्दगी। Section 221 intentional omission to apprehend on the part of public servant to apprehend मतलब पकड़ने के लिए अबाध्य लोक सेवक द्वारा पकड़ने का साशय लोप। Section 222 intentional omission to apprehend on the part of public servant bound to apprehend person under sentence or lawfully committed मतलब दंडादेश के अधिनियम या विधिपूर्वक सुपुर्द किए गए व्यक्ति को पकड़ने के लिए अबाध्य लोक सेवक द्वारा पकड़ने का साशय लोप। Section 223 escape from confinement or custody negligently suffered by public servant मतलब लोक सेवक द्वारा उपेक्षा से परिरोध या अभिरक्षा में से निकल भागना सहन करना। Section 224 resistance or obstruction by person to his lawful apprehension मतलब किसी व्यक्ति द्वारा विधि के अनुसार अपने पकड़े जाने में प्रतिरोध या बाधा। Section 225 resistance or obstruction by lawful apprehension of another person मतलब किसी अन्य व्यक्ति के विधि के अनुसार पकड़ जाने में प्रतिरोध या बाधा। Section 225 A omission to apprehend to sufferance of escape on part of public servant in cases not otherwise provided for मतलब उन दशाओं में उनके लिए अन्यथा उपबंध नहीं है लोक सेवक द्वारा पकड़ने का लोप या निकल भागना सहन करना। Section 225 B resistant or obstruction to lawful apprehension or escape or rescue in cases not otherwise provided for मतलब अन्यथा अनुबंधित दशाओं में विधिपूर्वक पकड़ने में प्रतिरोध या बाधा या निकल भागना या छुड़ाना। Section 226 unlawful return from transportation मतलब निर्वासन से विधि विरुद्ध वापसी। Section 227 violation of condition of remission of punishment मतलब दंड के परिहार की शर्त का अतिक्रमण। Section 228 intentional insult or interruption to public servant sitting in judicial proceeding मतलब न्यायिक कार्रवाई में बैठे हुए लोक सेवक का साशय अपमान या उसके कार्य में विघ्न। Section 228 A disclosure of identity of the victim of certain offences etcetera मतलब कतिपय अपराधों आदि से पीड़ित व्यक्ति की पहचान का प्रकटीकरण। Section 229 personation of a juror or assessor मतलब जूरी सदस्य या असेसर का प्रतिरूपण। Section 229 A failure by person released on bail or bond to appear in court मतलब जमानत या बंधपत्र पर छोड़े गए व्यक्ति द्वारा न्यायालय में हाजिर होने में असफलता। तो आज के video में बस इतना ही। हमारी ये video अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर कर देना। तो मिलते हैं अगले video में नेक्स्ट कंटेंट के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।